नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। एक तरफ सरकार गांव को शहर व नगर से जोड़ने के लिए तमाम योजना बनाकर ऐसे गांव के विकास के लिए पैसा बहा रही है, वहीं क्षेत्रीय जनप्रतिनिधियों की बेरुखी के चलते कई गांव की तरफ किसी ने आज तक विकास के नाम पर कोई ध्यान नहीं दिया, जिस कारण कई गांव का विकास नहीं हो सका। भाजपा सरकार में विकास का दावा पन्ने पर ही रह गया, जिसका उदाहरण आज हम आपको दिखाएंगे। देखिए ये रिपोर्ट और जानिए कैसे 5G के युग में भी गांव में कैसे करना पड़ता है लोगों को गुजारा। बुंदेलखंड का सबसे पिछड़ा जिला है पन्ना, जहां पंचायत अंतर्गत ग्राम पंचायत खजरी कुडार के माजरा कोतवाली पुरवा में सड़क ना होने की वजह से ग्रामवासी गर्भवती महिलाओं, बीमार बुजुर्गों को खाट पर गांव से मुख्य मार्ग तक ले जाने को मजबूर हैं। दरअसल मामला जिला मुख्यालय पन्ना से लगभग 10 किलोमीटर दूर ग्राम पंचायत कुड़ार के मजरा कोतवालीपुर का है, जहां आजादी के 78 सालों बाद भी कोई रास्ता नहीं मिल सका। एक तरफ Panna tiger reserve buffer zone का घना जंगल और दूसरी तरफ निजी भूमि लगी हुई है, जिससे यहां के लोगों को खेतों की मेड़ से आवागमन करने को मजबूर होना पड़ता है।
हमारे यहाँ ये का हम अपनी दादी को लेकर जा रहे हैं अभी खटिया में, बहुत परेशानी है हम लोगों को सर। यहाँ पर कोतवाली मोहल्ला से बहुत परेशानी है। चाचा चाची भी ख़त्म हो गए, दादा भी ऐसे ही ख़त्म हो गए खटिया में ले जा करके। अब जेका बारी लगी सर, हमको रास्ता नहीं निकलने के लिए, साइकिल नहीं निकाल पाते बच्चे अगर स्कूल के लिए जाते तो।
कैसे ले जाते हो फिर?
बस सर ऐसे ही खटिया में, या फिर हम और वो बच्चन को आते हैं पढ़ाने के लिए तो ये तो जीरा नकाने आता है साइकिलन से।
क्या चाहते हैं आप लोग?
सर यहाँ की रोड चाहते हैं हम।
क्या नाम है आपका?
कोतवालीपुर तक, राम सेवक बंसकार, कोतवालीपुर।
ग्रामवासी मीराबाई बंशकार ने बताया कि गांव के लिए कोई रास्ता नहीं है, इसलिए खेतों की मेड़ से आवागमन करना पड़ता है। बरसात के दिनों में खेतों में फसलों की सुरक्षा हेतु बाढ़ लग जाने एवं कीचड़ की वजह से आवागमन में कठिनाई कई गुना बढ़ जाती है। बरसात में बीमार होने पर अस्पताल नहीं पहुंच पाने से यहां के कई लोगों की मौत हो चुकी है।
कल चुकी हमारी यही।
मरीजों को कैसे यहाँ से ले जाते हैं आप लोग?
अब यही है सर, लगे खटिया पर रख के ले जाओ, जब गांव के बाहर लेके जाओ, जब उधर से फिर ऑटो करो, फिर उधर से फिर बाहर ले जाके फिर जाके पन्ना ले जाओ।
हैं?
कब से परेशान हैं आप लोग?
आज कम से कम तो पाँच छः साल हो गए परेशान होते होते। हैं? अभी बना ही नहीं रहे, रोटी नहीं बना दे, दे रहे। हैं? दादाजी खत्म हमारे हो गए, बड़े जेठ हमारे खत्म हो गए, ससुर हमारे ऐसे खत्म हो गए। हैं? ये यही ले जाओ ले जाओ खटिया में लेटाना, फिर उधर जाके पन्ना तक गांव तक ले जाओ, फिर गांव से उधर पन्ना तक ले जाओ, फिर आगे सादा मिलेगा तो मिल गया तो ठीक, नहीं तो इसमें मरीज चला गया तो कोई कहने की बात ही नहीं है। फिर उसका कौन है सामानने वाला?
क्या चाहते हैं आप लोग?
हम लोग ये चाहते हैं कि हमारे इधर से गांव से लेके इधर हमें उधर तक हमें रोड दिए जाए बस।
क्या नाम है आपका?
मीरा।
कहाँ से हैं आप?
हम दीखा जी कुड़ार से हैं, कोतवाली।
आपको बता दें कि यहाँ पांचवी तक स्कूल है। आगे की पढ़ाई के लिए बच्चों को इन्हीं खतरे के मार्गों से आवागमन करना पड़ता है। बरसात के चार माह बच्चे स्कूल नहीं जा पाते और गांव के प्राइमरी स्कूल में शिक्षक एवं शिक्षिकाएं भी मुश्किलों में पहुंच पाते हैं। हाल ही में गोरेलाल वंशकार ने बताया कि उसकी मां बीमार है। हालत बिगड़ने पर खाट में लिटाकर लगभग डेढ़ किलोमीटर दूर मुख्य मार्ग तक पहुंचाकर किसी वाहन की व्यवस्था से जिला अस्पताल पहुंचाया गया। ग्रामीणों ने बताया कि पट्टे की जमीन होने से सड़क नहीं बन पा रही है और इसी वजह से दो बस्तियों के लोगों को इतनी परेशानी उठानी पड़ रही है। लोगों की मांग है कि प्रशासन हस्तक्षेप कर रास्ते के लिए जमीन की व्यवस्था कर सड़क का निर्माण करवाए ताकि यहां के लोगों की समस्या हल हो सके।
ले जा रहे सर श्रीमान जी, और यहाँ पर हमको बड़ी दिक्कत है। हम खजी कुड़ार ग्राम पंचायत कुड़ार से हैं, मोहल्ला हमारा कोतवालीपुर हरजन बस्ती है। हम वंशकार समाज के हैं। ना यहाँ का कोई मंत्री मिनिस्टर हमारी कोई सुनता है, सुनाई नहीं आती है, ना कोई देखता है कि ये लोग कैसे भी स्थिति में गुजर रहे हैं। हमारी माता राम आज दस दिना से लेटी हुई, हम घर में दवाई करवा कर डॉक्टर को बुलाते तो वे कहते यहाँ रास्ता नहीं, हम कैसे आए। और हमारी इतनी स्थिति ख़राब है, हमारी माँ बहनें कोई गर्भवती हो जाती हैं तो एम्बुलेंस यहाँ पर नहीं पहुँच पाता ही समय समय से। श्रीमान जी से सबसे कलेक्टर साहब से निवेदन करते, आप पत्रकारों जी से निवेदन करते हैं, सरपंच सेक्रेटरी साहब से निवेदन करते कि श्रीमान जी हमें इतनी रास्ता दी जाए कि हम रात बरात गाड़ी लेकर कोई मरीज आदमी को पन्ना और चिकित्सालय में भर्ती करा सकें। ऐसी हमारे बच्चे सही ढंग से ना पढ़ पाते हैं, ना कोई यहाँ सुविधाएँ असुविधा है। यहाँ के जो टीचर भी पन्ना से आते तो बेचारे लेडीज वगैरह आती उनको भी दिक्कत होती है, बच्चों को भी पढ़ने लिखने में दिक्कत होती है। कहाँ से आए छोटे छोटे बच्चे अगर पढ़ाने स्कूल ले जाते तो उनको टांग के रोज़ ले जाए, मजदूर आदमी मजदूरी करें कि बच्चों को स्कूल छोड़े कि क्या करें। श्रीमान जी से यही निवेदन है, कलेक्टर महोदय से, सरपंच महोदय से, सचिव महोदय से, यहाँ के सब पंच विधायकों जी से। तो हमारी रोड की एक दो बार मीडिया वालों को बताया है श्रीमान जी और पंच मंत्री साहब से भी बोला, कोई हमारी हर जन आदमी वंशकारों की कोई सुनाई नहीं की गई, किसी ने नहीं हमारी सुनी गई है ना।
इसके पहले शिकायत शिकायत की है इसकी?
ना अगर प्रस्ताव दिया तो कहते सेक्रेटरी साहब बोलते उनकी फलाने की ज़मीन है ढकाने, हमें किसी से ज़मीन से नहीं, हमें रास्ता निकलने के लिए दे दी जाए तो हमारी तो, ताकि हम वाहन अपना आ सकें और ले जा सकें। दो पहिया वाहन है या साइकिल है। अब ये है हमारी मात्रा में चार पाई में हम लेके जा रहे, कैसे ले जाएं? बारिश का टाइम है, कच्ची रास्ता है, तो निकलने में मुश्किल है, कीड़ा पतंगा अलग है। श्रीमान जी से यही निवेदन है हमारा सबसे कि हमारी रोड बनवाने की कृपा करी जाए।
क्या नाम है आपका?
गोरेलाल वंशकार, खजीकुड़ा, कोतवालीपुर वंशकार।
हालांकि इस पूरे मामले में जब जिला पंचायत सीईओ संघप्रिय से बात की गई तो उनका कहना था कि आपके माध्यम से मामला संज्ञान में आया है, अधिकारियों को भेजकर मौके का निरीक्षण करवाया जाएगा और यदि निजी भूमि है तो दान करवाकर जल्द से जल्द ग्रामीणों के लिए सड़क की व्यवस्था की जाएगी।
आपके माध्यम से ये जो सड़क नहीं होने का मामला संज्ञान खजरी कुडार पंचायत में आया है, इसकी अधिकारियों को भेजकर, इंजीनियर को भेजकर जांच करी जाएगी मौके की और वहां देखा जाएगा कि क्या वहां पर शासकीय भूमि से रास्ता उपलब्ध है। यदि निजी भूमि से है तो वहां पर निजी भूमि से दान पत्र कराया जाकर फिर शासन के निर्देशों के अनुक्रम में जो बजट है हमारे पास, जो मनरेगा के अंतर्गत और अन्य योजना में, तो उसके अनुसार एक जांच करके उसमें निश्चित ही शीघ्रता से रोड बनाने की कार्यवाही करी जाएगी।
देखा जाए तो एक तरफ भारत विश्व गुरु बनने की कगार पर बात करता है तो वहीं दूसरी ओर एक गांव की हालत ऐसी है कि एम्बुलेंस तक नहीं जा सकती। ये कैसा विकास है, ये सोचने वाली बात है। अफसोस है कि आज भी ऐसे गांव हैं इस देश में जहां आज भी लोग नरकीय जीवन जीने पर मजबूर हैं, जहां बाशिंदे विकास को तरस गए हैं, लेकिन किसी जनप्रतिनिधियों ने गांव के विकास पर कोई ध्यान नहीं दिया। ग्रामीण आज भी विकास की राह ताक रहे हैं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.